नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल देवभूमि उत्तराखंड में आपका एक बार फिर से स्वागत है। वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए और चैनल सब्सक्राइब कीजिए। आगे मैं आपको माता के पांचवें स्वरूप स्कंद माता स्वरूप की पूजा विधि के बारे में बताऊंगा। उम्मीद है आप लोगों को वीडियो पसंद आएगी। धन्यवाद। श्री स्कंद कुमार कार्तिकेय की माता होने के कारण ही इनका नाम स्कंद माता पड़ा।
तो आइए शुरू करते हैं। सामान्यतः संतान प्राप्ति हेतु मां स्कंदमाता की पूजा की जाती है।
navratri के पांचवें दिन इनकी पूजा करने का विधान है। इनके विषय में ऐसी मान्यता है कि जब पृथ्वी पर असुरों का अत्याचार बहुत अधिक बढ़ गया था, तब स्कंद माता ने अपने संत जनों की रक्षा के लिए सिंह पर सवार होकर दुष्ट दानवों का संहार किया था। पौराणिक तथ्यों के अनुसार स्कंद माता ही हिमालय की पुत्री पार्वती हैं, जिन्हें महेश्वरी और गौरी के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों, मैं आगे आपको पूजा विधि के बारे में बताने जा रहा हूँ। उम्मीद है आप लोग इसका अनुपालन करेंगे।
पहले चौकी पर स्कंद माता की प्रतिमा स्थापित करें। इसके बाद जल, गंगा या गौमूत्र से इसका शुद्धिकरण करें। चौकी पर चांदी, तांबे या मिट्टी के घड़े में जल भरकर उस पर कलश रखें।
उसी चौकी पर गणेश जी, वरुण, नवग्रह, पोषण, मृतिका की स्थापना भी करें। इसके बाद व्रत पूजन का संकल्प लें और वैदिक एवं स्तैपिक मंत्रों द्वारा स्कंद माता सहित समस्त स्थापित देवताओं की पूजा करें। जय माता दी। दोस्तों, आपको वीडियो कैसी लगी ये मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर ज़रूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को आगे फॉरवर्ड कीजिए। माता की पूजा का जो पूरा विधि विधान है वो मैं अपने ब्लॉग पेज पे लिखा हुआ है, वहाँ पे आज जाके आप देख सकते हैं। मैं उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। धन्यवाद। जय माता दी।